बिहार में पूर्ण शराबबंदी होने के बावजूद भी बिहार के हर कोने में शराब मिल रही है और शराबी लगातार शराब पीकर मस्त रहते हैं। आपने देखा होगा कि अक्सर शराब बेचने वाले व शराब पीने वाले व्यक्ति पर लगातार पुलिस प्रशासन की टीम जो है कड़ी से कड़ी कार्रवाई कर रही है। लेकिन बात यह है कि जब शराब पीने वाले व्यक्ति पर कार्रवाई करने वाली प्रशासन की टीम जब खुद शराब पीकर नशे में धूत होकर भोजपुरी या हिंदी गाने पर ठुमके लगाते नजर आए तो आप समझ सकते हैं कि इस देश का क्या होने वाला है। आज हम आपको एक तस्वीर दिखाएंगे और उस तस्वीर में आप देखेंगे कि एक पुलिस किस तरह से नशे में धूत है और एक नर्तकी के साथ फिल्मी गाने पे ठुमके लगाते नजर आ रहा है। हालांकि बात यह है कि उसका वीडियो वायरल होने के बाद जो है पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है और तुरंत SP ने उसे सस्पेंड भी कर दिया है। लेकिन कुछ भी बताने से पहले, कुछ भी दिखाने से पहले हम आपको अपना परिचय देते हैं। नमस्कार, मैं नितिन तिवारी और आप देखना शुरू कर चुके हैं NEWSTVSIWAN। आपको बता दें कि एक तस्वीर आपको हम जो दिखा रहे तस्वीर आपको बता दें कि बिहार के सहरसा जिले की है, जिस तस्वीर में आप देखेंगे कि एक थाने के थानादार हैं और उनके साथ एक बार बाला है यानी कि नर्तकी है और उसके साथ वो शराब की नशे में धूत होकर जमकर ठुमके लगा रहे हैं। एक गाना बज रहा है जिस गा-, गाने का बोल है सात समुंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गई। इस गाने पर वो शराब की नशे में धूत होकर ठुमके लगा रहे हैं और इनका वीडियो जो है किसी एक व्यक्ति ने बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। वहीं वीडियो वायरल होने के बाद जो है अब पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है। इसके बाद ये सूचना जब या वीडियो SP साहब के पास गई तो SP साहब ने तुरंत कार्रवाई करते हुए उस थानेदार को सस्पेंड कर दिया है। तो आप देख सकते हैं कि तस्वीर हम आपको लाइव तस्वीर दिखा रहे हैं अपने स्क्रीन पर और ये तस्वीर आपको बता दें कि बिहार के सहरसा जिले के सदर थाना की है और उस थाने के जो थानेदार हैं जिनका नाम जयशंकर प्रसाद है और वो एक नर्तकी के साथ हिंदी गाने पे ठुमके लगाते नजर आ रहे हैं। हालांकि इनका वीडियो वायरल होने के बाद सहरसा जिले के जो SP हैं लिपि सिंह, उन्होंने तत्काल तुरंत कार्रवाई करते हुए थानेदार जयशंकर प्रसाद को सस्पेंड कर दिया है।
मैडम एक वीडियो वायरल हुआ है, क्या है पूरा मामला?
आ, कल शाम में हम लोग को वीडियो वायरल जो है वो मिला और आ, कुछ फोटोज थी, कुछ वीडियो थी।
इमीडिएटली एसडीपीओ सदर को हमने जाँच के लिए दिया, इसकी सत्यता के लिए। प्रथम दृष्टया फोटोज और वीडियोज को देखते हुए ये अनुशासनहीनता और बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है और ये वॉयलेशन है कंडक्ट रूल्स का। आपको पता है कि हम लोग हर साल शपथ भी लेते हैं कि ना तो शराब पीनी है, ना पिलानी है और जो ये कारोबारी उनको पकड़ना है और इसमें बिल्कुल भी संलिप्त नहीं रहना है। और ये गवर्नमेंट की सबसे इम्पोर्टेंट स्कीम है, इसके हम ही लोग एनफोर्समेंट कराने के लिए हैं। तो ये एकदम कर्तव्यहीनता और अनुशासनहीनता की गई है। तो तत्कालीन थानाध्यक्ष को इमीडिएटली सस्पेंड करते हुए लाइन हाजिर किया जा रहा है और जाँच चल रही है और भी अगर तथ्य सामने आएँगे तो इसके अलावा भी कड़ी कार्रवाई की जा सकती है।
तो आपको एक बार फिर बता दें कि बिहार में पूर्ण शराबबंदी है, इसके बावजूद भी शराब बिक रही है और शराबी शराब पीकर हमेशा मस्त रहते हैं। लेकिन जब पुलिस प्रशासन की टीम ही शराब पीने लगे तो आप समझ सकते हैं कि देश का क्या होने वाला है, क्या देश विकसित हो पाएगा। तो बस इसी तरह हमारे बीच बने रहिए, हम आपके बीच और भी नई नई ताज़ा ताज़ा खबरों की अपडेट देते रहेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को जरूर दबाइए ताकि जब भी कोई ताज़ा खबर की अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो ताज़ा खबरों की अपडेट पाने के लिए देखते रहिए NEWSTVSIWAN से संवाददाता नितिन तिवारी की रिपोर्ट।